Hello everyone, welcome to my Jadoun Indian kitchen. आज हम बनाएंगे sama ke chawal ki kheer। आप इसे किसी भी vrat में बनाकर खा सकते हैं। सावन का महीना चल रहा है और सावन के महीने में सोमवार का vrat ज़्यादातर सभी रखते हैं, तो आप इस kheer को ज़रूर बनाकर खाइएगा। चलिए हम इस kheer को बनाना स्टार्ट करते हैं। sama ke chawal ki kheer बनाने के लिए हमने ये 50 ग्राम sama के चावल लिए हैं। इन्हें हमने अच्छे से साफ़ करके 3 से 4 बार पानी से धो लिया है। अब हम गैस ऑन करके एक पैन में 500 ml दूध डालेंगे। ये हमने full fat दूध लिया है और दूध को एक उबाल आने तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। दूध में हमारे अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम इसमें 10 से 12 केसर के धागे डालेंगे। ये टोटली ऑप्शनल हैं, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना स्किप कर सकते हैं। अब हम इसमें एक बड़े चम्मच के करीब शक्कर ऐड करेंगे। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रखें। और हमने जो चावा-, समा के चावलों को धोकर लिया है उन्हें ऐड करेंगे और चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम kheer को 5 मिनट के लिए ढककर पकने देंगे। 5 मिनट के बाद हम kheer को चेक करेंगे। 5 मिनट हो गए हैं, हम kheer को चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं आप, हमारे चावल अभी थोड़े से गल गए हैं, अभी थोड़े, अ, और गलने देते हैं। 2 से 3 मिनट के लिए दोबारा से और पकाएंगे। 2 से 3 मिनट भी हो, हो गए हैं। अब हम चावलों को देख लेते हैं। ये लीजिए, हमारे चावल अच्छे से गल गए हैं। लगभग हमारी kheer बन ही चुकी है। अब हम इसमें 3 से 4 छोटी इलायची को हमने दरदरा कूट कर लिया है, इन्हें ऐड करेंगे। ये हमने कुछ dry fruits लिए हैं। ये बादाम के, बादाम, काजू और किशमिश को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर ले लिया है, इन्हें ऐड करेंगे और kheer को चला देंगे। अब हम kheer को 2 से 3 मिनट के लिए खोलकर पकाएंगे। Medium flame, medium to low flame पर 2 से 3 मिनट हो गए हैं। kheer हमारी बिल्कुल अच्छी तरह से बनकर के तैयार है। चावल हमारे kheer में अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं और ये लीजिए, हमारी kheer बिल्कुल बन गई है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और हम kheer को बाउल में सर्व कर लेते हैं। देखिए, हमने kheer को बाउल में सर्व कर लिया है। अब हम इसमें ऊपर से हमने कटे हुए बादाम से गार्निशिंग कर दी है। kheer हमारे sama ke chawal ki kheer हमारी बनकर के रेडी है। आप इसे किसी भी vrat में बना कर के खा सकते हैं। कैसी लगी गाइस आपको हमारी sama ke chawal ki kheer, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और Like share करना ना भूलें। हमारे वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होते हैं तो प्लीज़ Subscribe ज़रूर करें। बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें जिससे कि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। Thanks for watching. Bye bye guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई Recipe के साथ।